हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को। GSMP clinic and news channel के अंतर्गत लेप्रोसी यानी जिसे आप कुष्ठ रोग, सुनबहरी, हेनसेन डिजिज, कोढ़ आदि के नामों से जानते हैं। आज के खास वीडियो में हम बताएंगे कि एक लेप्रोसी कुष्ठ रोगी जो एमपी के हैं और उनको लेप्रोसी के साथ साथ आईबीएस यानी पेट भी खराब रहता है, उनका एक कंप्लेन रहता है। कुष्ठ रोग तो है ही, साथ में उनका पेट भी खराब रहता है। तो उस रोगी को यानी वो रोगी जो है एक शिक्षक है, वो पठन पाठन का काम करते हैं, सरकारी टीचर हैं। वो हमारे यहाँ से ट्रीटमेंट ले रहे थे, मैंने इलाज लिए थे। उन्हें कुछ समझ में आया कि थोड़ा डॉक्टर साहब से इलाज बंद करके दूसरे डॉक्टर का आप ट्रीटमेंट ले लें, थोड़ा देखा जाए। तो उन्होंने हमारा इलाज छोड़ करके दूसरे डॉक्टर का इलाज उन्होंने शुरू कर दिया और एक से दो माह में, एक से दो महीने में ही उनकी हालत ख़राब हो गई। तो महाशय जी ने, जो शिक्षक का काम करते हैं, वो लेप्रोसी के मरीज हैं। उसके बाद वो सोच रहे थे, हम बार बार इधर से प्रोग्रेस अपडेट्स जा रहा था उनका हाल समाचार पूछने के लिए, कैसे हैं आप, आपका बीमारी ठीक है ना, सब ठीक है ना, दवा क्यों छोड़ दिए। कोई भी रिप्लाई जवाब नहीं देते थे महाशय जी यानी लेप्रोसी के मरीज। तो हमने उनका जो ऑनलाइन चिकित्सा चलता है, कुरियर द्वारा जो दवा जाता है उनका, वो हम उनका वो भेजना हम बंद कर दिए। हमारे यहाँ से उनका ट्रीटमेंट बंद हो गया। हमने छोड़ दिया कि ठीक है, जहाँ जाना है आपको जाइए। लेकिन मुझे कॉन्फिडेंस था कि लेप्रोसी कुष्ठ रोग में मेरा दवा बहुत ही कारगर है। इतने जटिल बीमारी है कुष्ठ रोग सुनबहरी कि आप सभी जानते हैं कि एमडीटी जो सरकारी अस्पताल द्वारा फ्री में दिया जाता है रोगी को, एक साल का इलाज करने के बाद में बीमारी आपका टस से मस नहीं होता है।
और जड़ से कभी ठीक नहीं होता है। होम्योपैथिक दवा का हम पर हमने होम्योपैथिक दवा पर हमने काफ़ी शोध रिसर्च किया, काफ़ी मेहनत करके। हमारे फादर स्वर्गीय डॉक्टर जनकदेव सिंह जी भी इलाज करते थे, डॉक्टर थे और लेप्रोसी के मरीज बहुत ही आते थे और खुश होकर जाते थे, ठीक होते थे। उनके चेहरे पर काफ़ी मुस्कान रहता था, काला सा चेहरा फटा फटा रहता था, हम बचपन में देखते थे। और हाइड्रोकोटाइल उस समय देते थे, हमने सीखा हाइड्रोकोटाइल कि हाइड्रोकोटाइल बेहतरीन दवा है लेप्रोसी का, लेकिन जड़ से ठीक नहीं होता है। आइए विषय पर, तो उन्होंने माफ़ी मांगा इसलिए कि उन्होंने दवा छोड़ दी। दवा छोड़ने के कारण उनकी हालत ख़राब हो गई और उन्हें बोला कि डॉक्टर साहब आप ही का दवा बेस्ट है, बढ़िया है, अब आप ही दवा शुरू करें, अब आप ही के यहाँ जिएंगे मरेंगे जो करेंगे आप ही करेंगे, हम दोबारा अपने गलती के लिए माफ़ी मांगते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि लेप्रोसी के मरीज आप इधर उधर करेंगे तो आपका जीवन संकट में पड़ सकता है। तो महाशय जी से आप शिक्षा लीजिए कि डॉक्टर जल्दी आप इधर खाएंगे उधर खाएंगे, ये लीजिए वो लीजिए, एमडीटी लिए, एमडीटी को बराबर दोबारा लेना शुरू कर दिए, ये गलत बात है। ये काम हंड्रेड परसेंट आपको करके रहेगा, ठीक करके रहेगा, इतनी शोध रिसर्च पक्की है। लेप्रोसी के जो भी मरीज हैं उनको एकदम विश्वास के साथ लेनी चाहिए, बिल्कुल आपका ठीक हो जाएगा। सैकड़ों मरीज ठीक हो चुके हैं, आप भी ठीक हो किएगा, इसके लिए पूरा आशा रखिए। फल फ्रूट्स भी साथ में लीजिए, भोजन भी अच्छा कीजिए। लेप्रोसी यदि कुष्ठ रोग हो जाए तो चमड़ा का सुन्न होना रहता है, और ये चमड़ा सुन्न हो जाए अगर तो हाइड्रोकोटाइल 204 बूंद सुबह शाम कुछ दिनों तक मरीज को लेनी चाहिए। हाइड्रोकोटाइल से आपका बीमारी जड़ से ठीक नहीं होगा, ये केवल इस दवा से केवल आराम रहेगा। हाइड्रोकोटाइल से जड़ से ठीक करने के लिए हाइड्रोकोटाइल के अतिरिक्त बहुत सारे दवाओं को चलानी पड़ती है, लक्षण सिम्टम के आधार पर। सिम्टम ले करके मरीज को क्या प्रॉब्लम है इसे आपको मालूम करके सही सही लक्षण तब जाकर ठीक होता है। और इसमें बहुत ज़्यादा सिम्टम की कोई ज़रूरत नहीं है। चमड़ा सुन हो जाए, चमड़ा सुन हो जाए वहाँ पर कलम हलाइए, चिट्टी काटिए, कुछ भी करिए, जला दीजिए, यानी सुनपन, सुन सुन रहना ही लेप्रोसी है। सुनबहरी कोई बीमारी नहीं है, बल्कि वास्तव में वो लेप्रोसी ही है। तो कुष्ठ रोग में होता क्या है, आपका कहीं पर भी कलर बदलना शुरू हो जाएगा, कलर बदलना शुरू हो जाएगा, चमड़ा वहाँ का काला होना शुरू हो जाता है, मोटा भी होना शुरू हो जाता है। चमड़ा काला हो जाए, मोटा हो जाए, चमड़ा काला हो जाए और मोटा हो जाए तो, और आपका नाखून, नाखून जो है काला होने लगे, ये नाखून जो सारा का सारा काला होने लगता है, मोटा होने लगता है, तो ये काला हो मोटा हो तो लेप्रोसी का लक्षण है। जहाँ से पसीना निकलना बंद हो जाए, जहाँ पर चमड़ा सुन्न है और वहाँ का केश झड़ जाए तो लेप्रोसी है। हाथ पाँव का उंगली टेढ़ा होने लगे, पतला होने लगे तो लेप्रोसी है। <coughs> तो लेप्रोसी में पैर से चप्पल भी आपका निकल जाता है, पैर से चप्पल निकल जाएगा। जब आप चलेंगे एकदम लगेगा कि ऐसे पैर में जान ही नहीं है। हाथ में कोई भी चीज़ रखेंगे गिर जाएगा। यदि विद्यार्थी हैं तो आपको कलम भी नहीं पकड़ा जाएगा, बहुत लोगों को ऐसा है हाथ से पकड़ने के बाद में। और ये आँख, आँख का जो है पलक है, या तो गिरेगा नहीं, गिरेगा नहीं नीचे, या तो उठेगा नहीं। इसमें ये भी लक्षण देखने में आता है। भारी कमजोरी लगता है, धूप का रोशनी आप बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, धूप में जाने में काफ़ी दिक्कत होता है। शरीर में पुराने पड़ने पर मोटा आपका चमड़ा तो होता ही है, फोड़ा, फोड़ा भी निकलना शुरू होता है, चकता निकलता है, बुखार आपको रह सकता है, दाने दाने एलर्जी, दाने दाने भी निकलने लगते हैं। तो आपको समझनी चाहिए कि ये क्यों होता है। लेप्रोसी, लेप्रोसी होता है जो आपको न्यूट्रिशन यानी कुपोषण, आप गरीबी कह सकते हैं, माल न्यूट्रिशन, कुपोषण यानी बढ़िया बढ़िया भोजन, अच्छा भोजन जिससे शरीर को काफ़ी एनर्जी मिले, ताकत मिले। दाल, दूध, दही ये सब लेना जरूरी है। मीट, मांस, मछली, अंडा भी खाना है।
फल फ्रूट्स डेली आपको कुछ ना कुछ लेनी है, छोड़नी नहीं है। फल कोई ना कोई लीजिए, फल कोई ना कोई लीजिए, फल ज़रूर लीजिए, फल ज़रूर लीजिए, फ्रूट्स ज़रूर लीजिए खाने में। दवा तो चलाना ही पड़ता है, साथ में फल भी लेना बहुत आवश्यक है। तो ये लेप्रोसी के मरीज को साबुन कहीं पर भी पियर्स जैसा दिखे, इस पर से उस पर दिखाई दे, वही साबुन आपको लगानी चाहिए। देखिए इस पर, हाँ आप देख सकते हैं इस पर से उस पर। तेल में आपको चाल मुगरा आप ऑयल का प्रयोग कर सकते हैं, तुबरक ऑयल प्रयोग कर सकते हैं आप, चाल मोगरा का तेल, चाल मोगरा का तेल, चाल मोगरा का तेल आप यूज कर सकते हैं। जहाँ पर सुन है, चमड़ा टाइट हो गया है, ऐसे हम नहीं देते हैं, उसे कोई फ़ायदा हमें समझ में नहीं आता है। तो लेप्रोसी के जो भी मरीज है, भारी थकावट, कमजोरी लगे और चेहरा बूढ़ा के तरह होने लगे, बहुत जल्दी ज़्यादा शरीर लग रहा है कि पुराना हो रहा है, ओल्ड हो रहा है, बहुत तेज़ी से आप बूढ़े हो रहे हैं। और ये कान मोटा भी हो सकता है, किसी किसी का कान में कान भी मोटा हो सकता है। ज्वाइंट जितना है यहाँ पर भी मोटा मोटा चमड़ा देखने को मिलता है, चमड़ा देखने को मोटा मोटा मिलता है, फोड़ा निकलता है। और खांसी, खांसी बहुत सारे लेप्रोसी के मरीज को रहता है। तो लेप्रोसी का इलाज करने के बाद खांसी भी ठीक हो जाता है। कोई चिंता करने की आपको ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो ये तो जानकारी आपको लेप्रोसी के लिए हो गया। होम्योपैथिक इलाज से 100% आपका लेप्रोसी ठीक हो जाता है, कुष्ठ रोग ठीक हो जाता है। यदि आपको किसी भी तरह का सलाह की ज़रूरत है तो हमारा व्हाट्सएप नंबर आप ले सकते हैं, nine eight zero one seven five seven five three three, यानी यानी नौ सौ अस्सी सत्रह सौ सत्तावन पाँच सौ तैंतीस पर आप राय ले सकते हैं। फिर एक बार नंबर को हम रिपीट कर देते हैं। बहुत सारे लोगों का मेमोरी भी मेमोरी भी कमज़ोर पड़ जाता है कुष्ठ रोगी को। और नंबर कमलम थोड़ा सा निकाल लीजिए, नोट कर लीजिए, Mobile number, WhatsApp number nine eight zero one seven five seven five three three. अब मुझे आशा है कि याद हो गया होगा। और लेप्रोसी के मरीज का ये माथा जो है, ब्रेन बहुत कमज़ोर हो गया रहता है, बहुत उनको भूलने की बीमारी भी हो जाती है कुष्ठ रोग के कारण। तो शरीर में सुन्न रहना, त्वचा का सुन्न होते जाना, हाथ पर धीरे धीरे काम करना बंद कर देता है, कितना तो चलना फिरना लोगों का मुश्किल हो जाता है, वो उठ नहीं पाते अपने बेड से। ये लेप्रोसी ऐसे मरीज को हो सकता है। तो लेप्रोसी के जांच के लिए स्किन स्मीयर टेस्ट होता है, जो चार जगह से चमड़ा को काट करके ब्लड निकाल करके आपका जांच होता है। ऐसे विश्वास है तो आपको एक कलम ले लीजिए। अगर आप खर्च नहीं करना चाहते हैं, खर्च नहीं करना चाहते हैं तो कलम एक लीजिए, एक कलम का काम है मात्र। हलाइए, कहीं पर भी चमड़ा सुन है हला कर देख लीजिए, अगर नहीं समझ में आता है तो फ्री में आपका जांच हो जाए हो जाएगा। और बड़े बड़े जांच के चक्कर में पड़ेंगे तो आपको काफ़ी दिक्कत हो सकता है। चमड़ा सुन है, लेप्रोसी है और फटे फटे चमड़ा रहता है स्किन में, कई तरह का उसमें, जैसे धरती जहाँ पर सूखा पड़ता है धरती फट जाता है, उसी तरह से आपका चमड़ा भी फटने लगता है। तो लेप्रोसी के वीडियो में तो महाशय जी का माफ़ी मांगना मेरे लिए इतिहास में, पूरे जीवन के इतिहास में आज की घटना घटी है कि लेप्रोसी के मरीज ने माफ़ी मांगकर पुनः दवा पुनः दवा उन्होंने शुरू किया। महाशय जी बहुत बहुत धन्यवाद। आप एक शिक्षक हैं, शिक्षक ही समाज जो है दुनिया में इंजीनियर डॉक्टर पैदा करते हैं। आपको माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है किसी भी मरीज़ को, बल्कि ये बात है कि लेप्रोसी के जो भी मरीज़ हैं उनके आशीर्वाद के कारण, उनको उनके सपोर्ट के कारण ये चैनल बहुत आगे बढ़ रहा है। और लेप्रोसी को ठीक करने में जो फार्मूले का रिसर्च हो रहा है काफ़ी कारगर है।
तो कोई बात नहीं है महाशय जी, कोई भी रोगी है, मन करे तो दवा ले, मन करे तो छोड़ दे, उसकी मर्जी है। अब ऐसा <laughs> नहीं है कि हमारा दवा छोड़ दीजिएगा और दोबारा इलाज करवाइएगा तो हम नहीं करेंगे, ऐसा नहीं होता है। हम भी छोड़ देते हैं, कोई ज़्यादा जिद्दी किस्म का होता है और दवा चले जल्दी ठीक के लिए। लेप्रोसी एक गंभीर बीमारी है, बहुत ज़्यादा समय लगता है, ये दिमाग में आप रखिएगा हमेशा। तो कुष्ठ रोगी को माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है, आपकी मर्जी है, जहाँ आप मन के इलाज कराते कराइए, कोई बात नहीं है। नहीं ठीक होने पर तो हमारा इलाज चलेगा ही। तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि जो भी हम दवा उपचार, दवा से हम उपचार करते हैं, काफ़ी जाना पहचाना रहता है। और नरेंद्र मोदी जी कहते हैं लोकल फॉर वोकल, हम लोग देहाती एरिया में रहते हैं और इतना विश्वास जीतने में कामयाब हो चुके हैं कि भारत में सभी जगह, सभी राज्य में और यूपी में, असम, राजस्थान, गुजरात, सभी जगह हमारा दवा लोग ले जाते हैं, यूज करते हैं, कोई कंप्लेन नहीं है, बिना साइड इफेक्ट का। तो आज के ख़ास वीडियो में इतना ही। हम फिर से हम भी कहते हैं कि माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है, आपको पुनः पहले जैसा ही आपको उपचार किया जाएगा। आज के खास वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।